सब्जी बनाने के लिए पैन में दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल के उसे अच्छे से गर्म कर लें। दो से तीन सूखी लाल मिर्ची को डाल के हल्का सा भून लें। जैसे ही मिर्ची भुन जाए आप इसमें कटे हुए कुंदरू डाल दें। यहाँ पे मैंने आधा किलो कुंदरू लिया है। कुंदरू को धो के और तब काटें आप। सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लें और इसे ढक के पाँच मिनट तक मीडियम आंच पे पकने के लिए छोड़ दें। पाँच मिनट बाद सब्जी को खोल के आप अच्छे से एक बार मिक्स कर लें। सब्जी यहाँ पे हल्की सी नरम हो गई है तो अब आप यहाँ पे डाल दें एक चम्मच नमक या नमक स्वाद के अनुसार डालें। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसे दोबारा से ढक के आठ से दस मिनट तक बिल्कुल धीमी आंच पे पकने के लिए छोड़ दें। दस मिनट बाद आप देखेंगे कि सब्जी आपकी यहाँ पे अच्छे से नरम हो गई है। तो अब यहाँ पे आप गैस का आंच तेज कर दें और तेज आंच पे इसे एक दो मिनट और पका लें ताकि कुंदरू अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं। तो ये हमारे कुंदरू की सब्जी बनके तैयार हो गई है। आप इसे रोटी या पराठे के साथ सर्व करें।